हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बाजपा कारेकरताओं द्वारा बंगाल में हुई हिंसा के विरोध में कोरोना गाइडलाइन की पालना करते हुए विरोध दर्च किया था लेकिन प्रशासन ने ताना शा पूर्बग भाजपा कारेकरताओं पर मुकत्मा कर दबाने का काम किया जा रहा है विधायक समाराब गरासिया ने कहा कि सिरोही के निर्दलिय विधायक सायम लोड़ा पर निशाना साथते हुए का कि निर्दलिय विधायक कहीं भी जाते हैं तो 50-100 लोगों की भीड लेकर ही जाते है जब COVID guidelines का उलंगन नहीं होता है जिले का पूरा प्रशासन वग निर्दलिय विधायक के दबाव में काम करना है गरासिया ने कहा भाजपा के कारेकरताओं को दबाने का प्रयास प्रशासन नहीं करे भाजपा कारेकरताओं पर मुकद में वापस नहीं लिये गए तो इसका अंजाम प्रशासन को भुखतना पड़ सकता है जागरुक टेवी के संबादत से बात करते वे समाराम गरासिया विधायक आबूट पिंवाडा इन्हों नहीं ये कहा परदेश के आदेशा अनुसार बंगल में हुए भाजपा कारेकरताओं पे इंशा के समन्द में वीरोध परदेशन काली पर्थी बान करके किया था और कोविन गाइडलेंड के पालना के साथ में किया था और जिस परकार से हमारे भाजपा कारेकरतों के जो मुक्द में चलाए जा रहे हैं मैं इसकी निंदा करता हूँ